नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है अमित स्वागत है आप सब का डिफेंसिटी कोड़ पे और इस वीडियो में बात करने वाले हैं 3S Mark 2 के बारे में तो जिहां दोस्तों 3S Mark 2 को लेके ADAK के इंजीनियर ने ऐसा बताया है कि Mark 2 के लिए जो इसके Pre-Production Aircraft बनाये जाने हैं जैसे कि आप तो को पता ही होगा Mark 2 के लिए कोई भी Technology Demonstrator बनने नहीं जा रहा है सीधे ही Pre-Production के Aircraft बनेंगे जो कि IOC लेवल के Configuration के होंगे तो ADA के इस Engineer का मानना ये है कि ADA ने जो Timeline दिया है 3S Mark 2 को Develop करने का 2025-24 तक जो कि Mass Production में जा सके तो उस Timeline को Achieve करने के लिए ADA ने इसके Aerodynamics को लेके काफी अच्छी-खासी Research कंप्लीट कर लिया है जो कि Computer Added Simulations पर कंप्लीट की गई है जैसा कि आप सब को पता ही होगा जो Air Force का 3S MK2 है वो एक Medium-Bed Category का Fighter होगा और इस चीज के लिए जैसा कि आप सब जानते होंगे कि 3S Mark 2 का डियाइन 3S Mark 1 और 1-A से Evolve होके आ रहा है तो वहाँ पर वो डियाइन और उसका Airframe Size के Compare में Mark 2 से छोड़े थे लेकिन इसको एक Medium-Bed Category के Fighter बना जाने के लिए इसके Airframe डियाइनिंग को Always Strong किया गया है ताकि वो Uneven Pressure Distribution को संभाल सके और मनुवरिंग चमता में Contribute कर सके और इस Official का मानना ये है कि 3S Mark 2 के Manufacturing के लिए इसके Pre-Production Jet के Manufacturing के लिए जो Metal Cutting Work है वो स्टार्ट कर दिये गया है जहां तक बात है कुछ Equipments की जो कि इसके Manufacturing में लगने वाले हैं तो उन Equipments को लेके भी Order दे दिये गया है और जल्दी वो आ जाएंगे और वहीं पर दूसरी तरफ इस Engineer का मानना ये था कि 3S Mark 2 के लिए जो भी इसमें GE के F414 एंजन लगेंगे उनमें से कुछ एंजन को ले लिया गया है कि वो सभी Software और Hardware कंपनियां जो कि Mark 2 के लिए Component या फिर Program डेवलप करने वाले हैं उन सब को Confidence में ले लिया गया है और इन सभी Components पे जैसे की Radar जो कि इसा Radar होगा और Most Probably उत्तम इसके TR Module को और Improve किया जा रहा है अब बात करते आए IRSTS लिस्टम की तो उसके लिए भी इनका मानना ये है कि इस पे काम चल रहा है और जहां तक बात है On Board Oxygen Generator की तो उसे भी Indigenously Develop कर लिया गया है और इसी तरह Electronic Warfare Shoot और Different तरह के Sensor Shoot Manufacture करने वाले जितनी भी कंपनिया है उन सब को ये बता दिया गया है कि 2021 और 22 का Timeline है और उस वक्त तक ये सारे Components इनका मानना ये है कि बनके तयार हो जाएंगे जो कि 33 Mark 2 में लग पाएंगे और जहां तक बात है Mark 2 पे Testing की तो Testing को लेके ADA की इस Official का मानना ये था कि हम 33 Mark 2 पे हमें Testing में काफी Experience हो गया है और Accordingly Different तरह की Testing Methods हम Mark 2 के लिए प्लान कर सकते हैं जो कि हमें Help करेगा इसके जो different parameters है जो कि Testing के दोरान Check होने चाहिए उनको जल से जल Evaluate करने में और जो भी Rectifications होंगे उनको Implement करने में वहीं पे कुछ Senior Officials का मानना ये है कि जो ADA Target कर रही है 2025 या 24 तक Mark 2 को Production में भीजने के लिए Mass Production के लिए कुछ Officials का मानना ये है कि ये Possible नहीं है क्योंकि अभी भी ये बहुत सारे Steps बाकी हैं जो कि Testing के दोरान उभर के सामने आएंगे जैसे कि हमने इसमें जो Extra Module Add किया है कनाड तो उसके वएसे Different तरह के Parameters सामने आने वाला है जैसे कि आप सब जानते ही होंगे यहाँ पे कनाड की Addition की वज़ा से जो आपका Lift है वो बढ़ गया है और साथ ही हमने कनाड में Diahedral Angle दिया है जो कि कही न कही पांच से लेके 8 डिग्री के बीच में है और यह Diahedral Angle Basically Roll को Improve करने के लिए दिया जाता है Aircraft के जबकि दूसरी तरफ इस कनाड की जो Position क्या होगी कि कि किस Angle of Attack पे यह Air Vortex को कितना Break करेगा जो कि Help कर सके आपके Aircraft को एक High Angle of Attack पे तो इस तरह की Positions Find करना और उन सभी Position पे Programming लिखना और वही Programming Mass Production में यूज हो पाए तो इस चीज में टाइम जाने वाला है क्योंकि भले ही आपने CFD Studies करके यह सारे Angle of Attack पे Air Vortex की क्या Position होगी आपके Center of Lift की क्या Position होगी आपके Center of Gravity की क्या Position होगी यह भले ही आपने CFD Studies में Find कर ली हो लेकिन इसका जो Major Issue आता है जब इसे आप Practically Execute कर रहे होते हो तो उस दवरान जो भी खामिया होगी कनाड की Position में एक Particular Angle of Attack के लिए तो उसको भी Programming में Introduce कर जाएगा तो आपको इस Simple Language में यह बता दूँ कि Angle of Attack वो चीज़ होती है जिससे आप Air को Face कर रहे होते हो मान लो आप अपने Aircraft के Nose को उठा कर यानि कि Pitch करके आगे बढ़ रहे हो तो मतलब आप अपने Angle of Attack को बढ़ा रहे हो जो कि सामने से आ रही Air से एक Angle बनाता है तो उसे ही Angle of Attack कहते हैं तो यह एक Lame Language में इतना ही रखते हैं तो जैसे ही Pitch का इस्तेमाल करके आप अपने Aircraft को एक Altitude दे रहे होते हो तो उस दवरान आपका Angle of Attack higher होता है इसमें जो सामने से आ रही Air होती है वो आपके Wings पे एक अच्छा खासा Drag Create करती है और आपके Center of Lift को Change करने की कोशिस कर रही होती है जिसकी वयसे आपका Aircraft Imbalance हो जाता है तो उस दवरान आपके कनाट किस Position में होना चाहिए ताकि वो सामने से आ रही Air को अच्छे से Counter कर सके और जो भी Vortex हैं उनको Break कर सके ताकि जो Center of Lift की Position है उससे Control में लाया सके तो इन सभी चीजों को देखते हुए ये Programming लिखी जाती है ताकि in future ऐसे Aircraft को उड़ाते वक्त जिस भी तरह का Angle of Attack आप जितनी भी Altitude में Manoeuvre कर रहे हो आपको Face करना पढ़ रहा है तो उन सब के लिए एक Programming एक Position Software की Help से लिखी जाती है और जिसके लिए कहीं ने कहीं Practically आपको इसके First Flight के बाद different-different तरह के Air Actifications करने पढ़ेंगे और ये Air Actifications कम से कम एक से दू साल इस Program को पीछे कर सकते हैं इसके Mass Production को लेके हाला कि अगर आपने जो आपकी CFD Studies है उसको अच्छे से Execute किया है Later Variation के उतने Chances नहीं होते है वहीं पर ADA का मानना ये है कि कनाड को लेके जो Position Determination है वो हमने 3 Mark 1 के Study के दोरान ही कर लिया था क्योंकि 3 Mark 1 में ही Plan था कि कनाड लगेंगे बाद में नहीं लगाया गया तो उनका मानना ये है कि इसके लिए जो प्रोडाम सेट है इसे कैसे कंट्रोल करना है वो चीज हमें पता है अगर ये सारी चीज़े सही रहती है और ADA जो कह रही है कि वो 2024 तक 3 Mark 2 को प्रोडक्शन में भेज देंगे मास प्रोडक्शन के लिए तो I will be more than happy लेकिन हमारी जो एक हिस्ट्री है और जो वर्क कल्चर है उन सब को देखा जाए तो कम से कम ये प्रोडाम एक से दो सार दिले हो सकता है तो यहाँ पर इन सारी बातों का रेक्टिफिकेशन्स चाहिए होंगे उस स्टेज में हो सकता है टाइम जाए जिसको इंप्रूव्मेंट के बाद एक कॉंक्रीट मॉडल बना दिये जाएगा आसा करते हैं कि सारे स्टेप चल से जल कम्प्लीट हो जाए तो इस वीडियो में इतना ही अगर आपको यूटिव पसंद आई है गिव उस आ लाइक दोंगर दिस्ट्राइब जाहिए